हेलो एवरीवन, आज हम बनाते हैं पंजाबी मसाला पापड़ी। और इसके लिए मैंने क्या लिया है, इसके लिए लिया है मैंने यहाँ पर दो कप मैदा। मैदे को मैंने अच्छे से छान लिया था। और यहाँ पर लिया है गेहूँ का आटा, आधा कप गेहूँ का आटा इसमें डाल दें और सारी चीज़ों को आप अच्छे से छान लें। ये सारी चीज़ें मैं अच्छे से छानी हुई हैं तभी मैं इसमें डाल रही हूँ। और यहाँ पर आधा कप बेसन, आधा कप से थोड़ी सी कम सूजी और साथ ही मैं डाल दूँगी थोड़ी सी अजवाइन, थोड़ा सा नमक और यहाँ पर थोड़ी सी हींग और साथ ही में डाल दें आप कसूरी मेथी। कसूरी मेथी को हाथों से आप थोड़ा सा क्रश कर लें और फिर इसके अंदर मिक्स कर लें। और यहाँ मैंने लिए हैं कुछ मसाले, इनको हमने दरदरा पीस कर डालना है। यह लिया है मैंने साबुत धनिया, सौंफ, काली मिर्च, जीरा और तीन से चार लौंग। इनको हम इस तरह से नहीं डालेंगे, थोड़ा सा इनको दरदरा कर लेंगे मिक्सी में और फिर हम इसमें डाल देंगे। ब्लेंडर में मैंने ये डाल दिए है और अब हम इनको दरदरा पीस लेंगे। ये देखिए, इस तरह से आप दरदरा पीस लें और इसके अंदर मिक्स कर दें। अब हम इनको सबको मिक्स करेंगे, आटा, सूजी, मैदा और जो बेसन डाला है और मसाले डाले हैं, हाथों से पहले इनको अच्छे से सबको मिक्स कर लें। और इसके अंदर साथ ही मैं डाल दूँगी थोड़ा सा तेल। सरसों का तेल डाला है मैंने, ये गरम किया हुआ था पहले से ही। और इसके अंदर आप मिक्स कर दें। आपको ये तेल उतना डालना है कि आप जब हाथों में ये आटा लें तो आपकी थोड़ी सी मुट्ठी सी बन जानी चाहिए। ये पर ये थोड़ी सी देखिए मुट्ठी बन नहीं रही है, मैंने हाथों में लिया है पर ये थोड़ा सा आटा अलग लगा है, तो थोड़ा सा तेल मैं और डाल दूँगी इसमें। ये देखिए मुट्ठी मुट्ठी नहीं बन रही है, तो थोड़ा सा तेल मैं इसमें और मिक्स कर लूँगी। तो अब आप देख सकते हैं ये मुट्ठी बन गई है हमारी। तो बस इतना तेल आपको डालना है। और अब हम इस आटे को गूंथ लेंगे। नॉर्मल पानी लिया है मैंने और नॉर्मल पानी के साथ इस आटे को गूंथ लेंगे। जैसे हम आटा गूंथते हैं, बट ये आटा थोड़ा सा सख्त होना चाहिए।
तो इस तरह से आप इसे गूंथ लें। तो देखिए यहाँ पर आटा हमने तैयार कर लिया है और इसे थोड़ा सा टाइट ही रखना है आपको और इसे हम 10 से 15 मिनट के लिए ढक कर रख देंगे। और ढकने से पहले हाथों को थोड़ा सा ग्रीस करके इसके ऊपर थोड़ा सा ऑयल लगा दीजिए ताकि ये आटा सूखे ना। तो इस तरह से थोड़ा सा ये सूखेगा नहीं, इस तरह से ऊपर लगा दीजिए ऑयल और 10 से 15 मिनट के लिए आप इसे ढक कर रख दीजिए। तो देखिए आटे को ढके हुए हमें 10 से 15 मिनट हो चुके हैं और फिर से आप इसको थोड़ा सा हाथों से अच्छे से मसल लीजिए। ये देखिए थोड़ा सा टाइट है ना, तो इसी तरह से आपको ये आटा गूँथना है। 10 से 15 मिनट ढकने के बाद भी आपको दो से तीन मिनट तक आपको इसी तरह से हाथों से मसलना है ताकि ये थोड़ा सा सॉफ्ट हो जाए। तो आटा तो हमारा रेडी हो चुका है। अब हम इसकी छोटी छोटी लोइयाँ निकाल लेंगे। ये देखिए इस साइज़ की, और थोड़ी सी निकाल लीजिए और थोड़ा सा बाद में आटा ढक कर रख दीजिए ताकि आटा सूखे ना। तो यहाँ तेल भी हमने गर्म होने के लिए रख दिया है। तो ये देखिए 10 से 15 मैंने इसी तरह से बना ली और बाकी के आटे को मैंने ढक कर रख दिया ताकि वो सूखे ना। और हम इसे अब बेल लेंगे इस तरह से। और थोड़ा सा बेलने के बाद आप फोक की हेल्प से इसे होल कर दीजिए, जैसे फोक के आगे का हिस्सा होता है ना, तो आठ से दस इसके अंदर इस तरह से कर दीजिए। इससे होगा क्या कि आपकी जो ये पापड़ी है वो एकदम क्रिस्पी बनेगी। तो बस सारे इसी तरह से आप कर लीजिए। तो इसी तरह से सभी को रेडी करके आप ऑयल में डाल दीजिए और ऑयल को आप एक बार गरम करके लो फ्लेम पे ही इन्हें डालिएगा। अगर लो फ्लेम पे डालेंगे तो आपकी पापड़ी एकदम क्रिस्पी बनेगी और अगर मीडियम फ्लेम पे डालेंगे तो आपकी ये क्रिस्पी बिल्कुल नहीं बनेगी। तो इस बात का विशेष ध्यान रखिए, आपको एक बार तेल को अच्छे से गर्म करके फिर आपको लो फ्लेम पे इनको फ्राई करना है। और बस इनको गोल्डन ब्राउन होने तक आप इसी तरह से फ्राई कर लीजिए। तो ये देखिए गोल्डन ब्राउन हो चुकी है, ये देख सकते हैं आप। बस अब हम इन्हें निकाल लेंगे।
एकदम क्रिस्पी बनी है ये। और लो फ्लेम पे आप अगर इन्हें फ्राई करेंगे तो बिल्कुल क्रिस्पी बनेंगी ये। तो इसी तरह से सारी हम निकाल लेते हैं। तो रेडी हो चुकी है यहाँ हमारी मसाला पापड़ी और ये बहुत ही अच्छी बनती है, बहुत ही टेस्टी बनती है, बहुत ही क्रिस्पी बनती है। आप इसे ट्राई ज़रूर कीजिए और एक बार ट्राई करेंगे तो आप दोबारा इसे ज़रूर बनाएंगे। तो ये देख सकते हैं आप कितनी क्रिस्पी बनी है। बस क्रिस्पी बनाने के लिए आपको इस बात का ध्यान रखना है कि आपको इसको लो फ्लेम पे ही फ्राई करना है। लो फ्लेम पे फ्राई करेंगे तो आपकी ये बहुत ही क्रिस्पी बनेगी। तो ये देख सकते हैं आप कितनी क्रिस्पी बनी है। अगर आप चाहें तो ऐसे भी खा सकते हैं या तो फिर अचार के साथ भी आप इसे खा सकते हैं। इसमें जो मसाले हैं ना, बहुत ही टेस्टी लगते हैं। तो ज़रूर ट्राई कीजिए आप इसे। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक, शेयर, कमेंट ज़रूर कीजिएगा। और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर पहले से जुड़े हैं तो आपका शुक्रिया। मिलती हूँ आपको नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।